SOUTH INDIA में ashok Leyland कंपनी की गाड़ियाँ ज़्यादा क्यों दिखती है? घाट का राजा आखिर ashok Leyland कंपनी को क्यों कहा जाता है? इन जैसे टाइटल्स की वीडियोस आपने बहुत सारे देखे होंगे। उन वीडियोस में ashok Leyland कंपनी की शुरुआत कैसे हुई और लाइसेंस राज के दम पर कंपनी कैसे बढ़ी, यही दिखाया जाता है। पर यकीन मानिए, इस वीडियो के माध्यम से आपको असली वजह जानने के लिए मिलेगी। पहली बात, ashok Leyland कंपनी का प्लांट लोकेशन। 1948 में इस कंपनी का पहला प्लांट एन्नोर में और दूसरा प्लांट 1994 में होसुर में शुरू हुआ था। ये दोनों प्लांट्स तमिलनाडु राज्य में शुरू हुए थे। इस बात को आप रिलेट कर पाएंगे कि जिस शहर में या राज्य में किसी कंपनी का प्लांट होता है, वहाँ पर उनकी गाड़ियों का सेल्स पूरे इंडिया के मुकाबले ज़्यादा होता है और उस शहर को आप उस कंपनी का गढ़ भी कह सकते हैं। प्लांट लोकेशन की रीजन में कंपनी बहुत ज़्यादा एग्रेसिव होती है।
हुकुम टाइगर का हुक्म।
एग्जाम्पल्स की बात करें तो महिंद्रा की बोलेरो पिकअप पूरे भारत में बहुत ज़्यादा लोग पसंद करते हैं, पर जब नासिक महाराष्ट्र में गाड़ी बननी शुरू हुई थी तब से नासिक रीजन में पिकअप ही पहला ऑप्शन लोग चूज़ करते हैं। दूसरा एग्जाम्पल आप टाटा मोटर्स का लीजिए। टाटा कंपनी की एलपीटी रेंज की ट्रक्स पुणे में बनती है और अगर आप पुणे, मुंबई या महाराष्ट्र के किसी भी बड़े सिटी को विजिट करते हैं तो वहाँ पर आपको एलपीटी रेंज की ट्रक्स दिखेंगे। या कभी आपने जमशेदपुर या झारखंड को विजिट किया होगा तो बस स्टैंड पर बसेस और रोड पर ट्रक्स आपको टाटा की ही दिखेगी। अगर आप मध्य प्रदेश में रहते हैं तो वहाँ पर आपको आयशर कंपनी की ट्रक्स और बसेस ज़्यादा दिखेगी, क्योंकि आयशर का प्लांट पीतमपुर इंदौर के पास है। यानी कि कंपनी जिस शहर में है वहाँ के लोग ज़्यादा उसे सपोर्ट करते हैं, क्योंकि जो भी गाड़ियाँ वहाँ पर बनती है वो इंडिया में कहीं पर भी जा रही होगी तो उसे सिटी के अंदर से ही जाना पड़ता है, जिसका साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट कस्टमर पर होता है। सुबह शाम अगर वही गाड़ियाँ रोड पर दिखेगी तो कस्टमर का पहला प्रेफरेंस उसी कंपनी को मिलता है। इसी प्रकार से तमिलनाडु राज्य को आप ashok Leyland कंपनी का गढ़ कह सकते हैं और तमिलनाडु के साथ साथ केरला, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तेलंगाना में भी ashok Leyland कंपनी को ज़्यादा पसंद किया जाता है। अब दूसरा मुद्दा आता है घाट सेक्शन का। घाट पर सभी गाड़ियाँ चढ़ नहीं पाती है, पर ashok Leyland कंपनी की अगर आप 180 एचपी की बस को टाटा की 180 एचपी की बस से कंपेयर करेंगे तो ashok Leyland कंपनी की बस का परफॉर्मेंस घाट सेक्शन में काफ़ी बढ़िया निकलता है और इसका क्रेडिट जाता है हाइनो कंपनी को। हाइनो कंपनी को मैं हिनो भी कहूँगा, हाइनो भी कहूँगा, बस मेरी भावनाओं के ऊपर ध्यान दीजिए, ना कि शब्दों पर। इंजन टेक्नोलॉजी में जापान सबसे आगे है। हाइनो कंपनी शुरुआती दौर में heavy duty marine diesel engine को बनाती थी। 1960 के दशक में रिवोल्यूशनरी रेड इंजन का जन्म हुआ, जिसने पूरे दुनिया में हाइनो कंपनी का नाम बड़ा कर दिया। इस इंजन को बनाने में मैन कंपनी का बहुत बड़ा हाथ था।
और आगे चल के इसी इंजन को एच सीरीज़ के नाम से बहुत से ब्रांड्स ने यूज़ किया। ashok Leyland और हाइनो ने 1986 में हाथ मिलाया और तगड़े इंजन बनाए जो ashok Leyland की B S two, B S three और B S four trucks and buses में यूज़ हो रहे थे। और 2017 में जब एग्रीमेंट फिर से रिन्यू हुआ तो ashok Leyland ने यूरो सिक्स इंजन पर ध्यान देना शुरू कर दिया था। कुछ सोर्सेस के अनुसार एच सीरीज़ के इंजन्स को इंडोनेशिया के रोड्स को ध्यान में रखकर बनाया गया था। आपने इंडोनेशिया के घाट्स के बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे जहाँ पर चढ़ाई बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है और हाइनो के ट्रक्स इन्हें आसानी से पार कर लेते हैं। तो इंडोनेशिया के मुकाबले इंडिया में घाट सेक्शन उतने हार्ड नहीं है और एच सीरीज़ के इंजन को इसी प्रकार ट्यून किया गया था कि इनिशियल टॉर्क थर्ड गियर तक एक जैसा रहे, लीनियर रहे, जिसके कारण आज भी ashok Leyland की बस में घाट सेक्शन में थर्ड गियर आराम से लग जाता है और कुछ गाड़ियों को फर्स्ट या सेकंड में खींचना पड़ता है। SOUTH INDIA में बहुत से रोड घाट सेक्शन से गुजरते हैं और ashok Leyland कंपनी के इस बढ़िया परफॉर्मेंस से ये कंपनी कस्टमर की पहली पसंद बन चुकी है। अब ये बात सुन के बहुत से भाई कहेंगे हिमाचल परिवहन की बसेस तो बहुत खतरनाक घाट्स पर चलती है और वो तो टाटा की है, पर मैंने पहले ही क्लियर कर दिया था कि जिस रीजन में जिसका प्लांट होता है वो गाड़ी वहाँ पर ज़्यादा चलती है। और ये अक्सर देखा गया है कि लोग अपने आसपास के लोकल ब्रांड्स को ज़्यादा प्रेफर करते हैं और दूसरे ब्रांड को वहाँ घुसने नहीं देते हैं। तीसरा फैक्टर है माइलेज और मेंटेनेंस। बी एस फोर तक ashok Leyland I G R technology पर खेल रहा था। मार्केट में टाटा, महिंद्रा, भारत बेंज, यहाँ तक कि आयशर की गाड़ियों में भी एड ब्लू यूज़ करना पड़ रहा है।
अरे मर जाने हो, इन बसों से डीजल के पैसे भी नहीं निकल रहे।
पर आई जी आर की वजह से ashok Leyland की गाड़ियाँ एड ब्लू नहीं मांगती थी। इसका फ़ायदा इन्हें सेल्स में हुआ। जब भी कोई गवर्नमेंट बसेस का टेंडर निकलता था, ashok Leyland उसमें आराम से जीत जाता था और इंजन इतना भरोसेमंद था कि उसका मेंटेनेंस भी कम निकलता था और माइलेज तो ashok Leyland का आप जानते ही हैं। और ऊपर से बड़े-बड़े ऑपरेटर्स जैसे कि V R L logistic, S R S, Orange, इनके पास बहुत सारी trucks and buses ashok Leyland company की है। अब इतना बड़ा ऑपरेटर इतनी ज़्यादा गाड़ियाँ एक कंपनी की खरीद रहा है तो ये स्वाभाविक है कि उस लोकल रीजन के छोटे-मोटे ऑपरेटर भी ashok Leyland कंपनी को ही खरीदेंगे। इन सब फैक्टर्स की वजह से ashok Leyland कंपनी का डोमिनेंस साउथ रीजन मार्केट में ज़्यादा दिखता है। पर जब से भारत बेंज ने मार्केट में कदम रखा है तो साउथ रीजन पर ashok Leyland कंपनी की पकड़ कहीं ना कहीं थोड़ी कम होती नज़र आ रही है। केरला राज्य में भारत बेंज सबसे ज़्यादा बिकती है उसके लुक्स और मॉडिफिकेशंस के चलते। और B S six phase two की सभी गाड़ियों में एक से एक बढ़िया फीचर मिलते हैं, जिसके कारण SOUTH INDIA के कस्टमर्स को बहुत सारे ऑप्शन अभी मिल गए हैं। आइसुजू, टाटा, आयशर, महिंद्रा, ये सभी companies South Indian region market में जोरों शोरों से काम कर रही है। पर वो बात कल भी सच थी और आज भी सच है, ashok Leyland कंपनी का मार्केट SOUTH INDIA में तोड़ पाना बहुत मुश्किल है। SOUTH INDIA के अलावा ashok Leyland कंपनी का इन्फ्लुएंस श्रीलंकन मार्केट पर भी दिखता है, जिसे श्रीलंका में लंका ashok Leyland नाम से जाना जाता है।
श्रीलंका में 90 परसेंट बसेस ashok Leyland company की होती हैं, जिसके पीछे तीन कारण हैं। सबसे पहले इन बसेस को भारत से एक्सपोर्ट करने की कॉस्टिंग काफ़ी कम आती है, क्योंकि तमिलनाडु से श्रीलंका बहुत पास में है, जो सीधा इफेक्ट करता है इसके ऑन रोड प्राइसिंग पर। दूसरी बात है रिलायबिलिटी की। श्रीलंका में आज भी आपको यूरो थ्री कंपोनेंट बसेज ज़्यादा दिखेगी, जैसे कि वाइकिंग सीरीज़ और चीता सीरीज़, जिन्होंने भारत में काफ़ी अच्छा नाम कमाया था। और तीसरी बात है रीजन इन्फ्लुएंस की। जैसे कि वीडियो की शुरुआत से हम इस मुद्दे पर बात कर रहे हैं, SOUTH INDIA में ashok Leyland कंपनी का मार्केट शेयर ज़्यादा होने की वजह से इसका प्रभाव श्रीलंका मार्केट पर भी दिखता है।
लोग साथ आते गए, कारवां बनता गया।
पर आज ashok Leyland कंपनी की क्या अवस्था है यह हम जानते हैं। ashok Leyland के सेल्स में पिछले तीन सालों से काफ़ी ज़्यादा गिरावट हुई थी। नए प्रोडक्ट्स को तो ये लॉन्च कर रहे हैं, साथ ही साथ कुछ प्रोडक्ट को टेस्ट भी कर रहे हैं, पर जितने फीचर्स आपको टाटा, भारत बेंज या आयशर में मिलते हैं उतने ashok Leyland और महिंद्रा में नहीं मिल पाते। मैं यहाँ पर महिंद्रा कंपनी की ट्रक्स एंड बसेस की बात कर रहा हूँ, ना कि कार्स की। स्लीपर बस मार्केट पर इनका राज चलता था। अगर किसी को स्लीपर थेसिस खरीदनी होती थी तो ashok Leyland लोगों की पहली पसंद थी, पर आज कस्टमर के पास बहुत सारे ऑप्शन होने के कारण मार्केट में इनका होल्ड कम होता नजर आ रहा है, क्योंकि इनके पास कोई फुल्ली बिल्ड स्लीपर बस आज के समय में अवेलेबल नहीं है। जैसे कि टाटा के पास मैग्ना है, आयशर के पास six zero one nine, six zero one six है, भारत बेंज के पास ग्लाइडर्स प्लस है और वोल्वो के पास nine six double zero S है। डिफेंस सेक्टर में ashok Leyland कंपनी का काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा है, but small commercial vehicle market में इनका डाउनफॉल शुरू हो गया है और कहीं ना कहीं ashok Leyland को अपने मार्केटिंग और प्रोडक्ट इंप्रूवमेंट्स पर ध्यान देना चाहिए। गवर्नमेंट ऑर्डर्स तो इनके पास बहुत सारे हैं, जिसमें गुजरात की बारह सौ अस्सी बसेस, तमिलनाडु की सोलह सौ छियासठ बसेस और आने वाले समय में इन्हें काफ़ी बड़े ऑर्डर्स मिलने की आशंका है। इन सब कारणों के अलावा ashok Leyland कंपनी का लोकल मार्केट पर इन्फ्लुएंस ज़्यादा होने के पीछे और एक बड़ा कारण है, जिसे हम लोकल सेंटिमेंट कहते हैं। मैं तमिलनाडु राज्य में चार से पाँच बार गया हूँ। वहाँ पर लोग अपने भाषा और कल्चर के प्रति बहुत ज़्यादा श्रद्धा रखते हैं। जैसे कि अगर आप वहाँ पर हिंदी में बात करते हैं तो वहाँ पर आपको रिप्लाई इंग्लिश में या तमिल में मिलेगा, और आप बहुत ज़्यादा पुण्यवान हैं तो आपको हिंदी में रिप्लाई मिलना zero point zero zero one percent ही संभव है। ऐसी बात नहीं है कि उनको हिंदी आती नहीं है, पर भाषा के प्रति इतना रिस्पेक्ट साउथ इंडियन रीजन में ही देखने के लिए मिलता है। मुंबई सिटी में मेरे दोस्त के साथ एक सत्य घटना हुई थी जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। मेरा एक दोस्त अनुराग है जो एक्स वाई जेड मोटर्स में काम करता है। उसे उसके बॉस ने कहा, तू फ्रूट मार्केट में जा और दो चार कस्टमर को गाड़ी खरीदने के लिए समझा, क्योंकि तेरा मंथ का टारगेट कंप्लीट नहीं हुआ है। जब मेरा दोस्त अनुराग मार्केट में कोकोनट डीलर के पास गया तो उसने साफ-साफ उसे इनकार कर दिया कि भाई हम ये गाड़ी नहीं लेंगे, हम लेंगे तो सिर्फ ashok Leyland की लेंगे। और दोस्तों इसी बात से आप समझ सकते हैं लोकल सेंटीमेंट कितना इफेक्ट करता है किसी कंपनी की सेल्स के ऊपर।
दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको SOUTH INDIA में ASHOK LEYLAND पॉपुलर क्यों है ये समझाने की कोशिश की है। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए होगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मैं मिलता हूँ किसी और अच्छी वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।